नमस्कार, आप देख रहे हैं newsatnine siliguri. मैं स्नेहा आपके साथ। आइए नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पे। केरल के कसारगोड जिले में कल देर रात एक मंदिर में आतिशबाजी के दौरान हादसा हुआ, जिसमें 150 से अधिक लोग घायल हो गए। इनमें से 10 की हालत गंभीर है। क्षत्रिय करानी सेना के प्रमुख राजू शेखावत ने घोषणा की है कि जो भी कैदी अहमदाबाद की साबरमती जेल में बंद गैंगस्टर लॉरेंस बिश्नोई को मारेगा, उसे बड़ा नकदान इनाम दिया जाएगा। इससे पहले करानी सेना ने उसे मुठभेड़ में मारने वाले पुलिसकर्मियों को भी इनाम देने की बात कही थी। महाराष्ट्र के नागपुर में पुलिस ने गोंदिया के 35 वर्षीय व्यक्ति को बम की झूठी धमकियों के लिए जिम्मेदार पाया है। इन धमकियों से दहशत फैली, उड़ानें देरी से हुई और हवाई अड्डे पर सुरक्षा बढ़ा दी गई। सलमान खान और एनसीपी नेता बाबा सिद्दीकी के बेटे जीशन सिद्दीकी की जान से मारने धमकी देने के आरोप में 20 साल के युवक को नोएडा से गिरफ्तार किया गया है। बाबा सिद्दीकी की 12 अक्टूबर को गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। मुंबई पुलिस ने आरोपी गुफरान खान को हिरासत में लेकर ट्रांजिट रिमांड पर भेजा है। प्रसिद्ध अर्थशास्त्री क्रिस्टोफ बराउद ने भविष्यवाणी की है कि 5 नवंबर को होने वाली अमेरिका राष्ट्रपति चुनाव में रिपब्लिकन उम्मीदवार डोनाल्ड ट्रंप जीत सकते हैं। बारोद का ये अनुमान विभिन्न वित्तीय संकेतों पर आधारित है। मुंबई के एक विधानसभा क्षेत्र में भाजपा कार्यकर्ताओं ने विरोध किया क्योंकि वहां से एक बाहरी उम्मीदवार को उतारा गया था। नाराज भाजपा नेता गोपाल शेट्टी, जो इस सीट के मजबूत दावेदार थे, अब स्वतंत्र उम्मीदवार के रूप में चुनाव लड़ने का फैसला किया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रोजगार मेला पहल के तहत देश भर के युवाओं को इक्यावन हजार से अधिक नियुक्त पत्र दिए। इस कार्यक्रम में 40 जगहों पर नए रंगरूटों के लिए कर्मयोगी परम मॉड्यूल के जरिए परीक्षण भी शामिल किया गया था, जिसमें रोजगार सृजन में सरकार के प्रयासों पर जोर दिया गया। जम्मू में आतंकवाद विरोधी अभियान के दौरान भारतीय सेना का कुत्ता पैंथम शहीद हो गया। अखनूर सेक्टर में मुठभेड़ के दौरान गोली लगने से 4 वर्षीय पैंथम की मौत हो गई। सेना ने उसे सच्चा नायक बताते हुए उसकी बहादुरी को सलाम किया। बाकी खबरों की जानकारी के लिए लाइक और फॉलो कीजिए newsatnine siliguri को।